भारत और पाकिस्तान के बीच में T20 वर्लकप 2021 का पहला मुकावला बसको समय बादे स्टार्ट होनी वाला है मगर दोस्तों उससे पहले जो भारती टीम के दर्सक हैं भारत के जो दर्सक हैं उनके लिए बहुत बुरी खबर आ रहे हैं सामने क्योंकि बीसी से इने चार बड़े खिलाडियों को बाहर का रास्ता दिखा दिया है और अब पाकिस्तान के खिलाब वो आपको खेलते हुए नजर नहीं आने वाले हैं ये बहुत बड़ा जटका है भारती टीम के लिए अगर आप जानना चाहते हो क्या इनके बिना भारती टीम इस मुकावले को जीत पाएगी और ये खिलाडी आखिरकार है कौन तो वीडियों को एक दिल से लाइक करिए चेनल को सस्क्राइब करिए बेलाइक नदबाएए और लोटिफिकेशन पर क्लिक करना बुल कुन ना भूलें जब जब भारत और पाकिस्तान की टीम आमने सामने होती है तो जो फैंस का रोमांच है साथ में आस्मान पे पहुंच जाता है भारत ने पाँच मुकावले खेले हैं पकिस्तान के खिलाफ और एक भी मुकावलन नहीं आ रहा है भारते टेम यह बहुत बढ़ी बात हो जाती है भारते टेम के लिए दोस्तो भारते टीम से चार बड़ी खिलारी जो भार के BC से ने उसमेंसे पहला नाम निकल के आता है दिल्ली के खतरना गैंदवाज आवेस खान का उसके बाद दोस्तों दूसरा नाम निकल के आता है लोकमान का तीसरा नाम निकल के आता है आर सिबी की ओर से खेलते हुए आई पेल में सबसे ज़्यादा बिकेट चटकाने वाले खिला रही हरसल पठल का और अब आखरी नाम आता है उमरान मलिक का जिसने आई पेल में सबसे फास्ट गेंदवाजी की थी गायस आप नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर वाता ना केसे मुकाबले को कौन सी टीम जेते गी भारत या फिर पाकिस्तान कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बुलकू न भूलें